सब्सक्राइब कीजिए TiHindi यूट्यूब चैनल को और इस बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें ताकि आपको नई वीडियोस की जानकारी मिलती रहे।
तो दोस्तों, अगर आप अपने credit card का बिल पेमेंट नहीं कर पा रहे हैं और बैंक आपको पुलिस केस या फिर कोर्ट केस की धमकी देते हैं तो आपको डरने की जरूरत नहीं है। आपके ऊपर कोई भी केस नहीं होने वाला है, आपको पुलिस पकड़कर नहीं ले जाने वाली है, तो आपको डरने की जरूरत नहीं है। एक बार फिर से स्वागत है TiHindi यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि अगर आप अपने credit card का बिल नहीं पे करते तो बैंक आपके साथ क्या कुछ कर सकता है, क्या बैंक आपके खिलाफ कोई पुलिस केस करा सकता है या फिर कोर्ट में कोई केस करा सकता है या फिर आपको कोई जेल भिजवा सकता है, या फिर इस टाइप के जितने भी आपके मन में क्वेश्चन है ना कि अगर आप अपने credit card का बिल पे नहीं करते तो आपके साथ क्या कुछ हो सकता है, इस वीडियो को देखने के बाद आपके मन में जितने भी क्वेश्चन है वो सारे के सारे दूर हो जाएंगे। क्योंकि दोस्तों आज मैं आपको इस वीडियो में सब कुछ बताने वाला हूं कि अगर आप अपने credit card का बिल पे नहीं करते तो बैंक आपके साथ क्या कुछ करने वाला है। तो दोस्तों अगर आप ये सब कुछ जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अरविंद और आप देख रहे हैं हिंदी यूट्यूब चैनल। दोस्तों अगर हमने किसी से कर्जा लिया है तो हम सभी चाहते हैं कि उनका कर्जा टाइम से दे दें, लेकिन दोस्तों कई बार हमारे ऊपर ऐसी सिचुएशन आती है कि हम कर्जा तो छोड़ो, अपने घर में खाने के लिए हमारे पास पैसे नहीं होते और उस सिचुएशन में हम अपने credit card का बिल नहीं पे कर सकते, उस सिचुएशन में अपनी ईएमआई पे नहीं कर सकते, या फिर जिससे भी हमने कर्जा ले रखा है वो हम पे नहीं कर सकते। तो सबसे पहले तो मैं आपको ये कहना चाहूँगा कि अगर आपने किसी से भी कर्जा ले रखा है या फिर किसी से पैसे लिए हुए हैं, चाहे वो credit card हो या फिर लोन हो या फिर किसी से पैसे लिए हुए हैं, तो भाई मैं तो कहूँगा कि आपको एक ऑनेस्टी के तौर पे उसके पैसे उसको रिटर्न करने चाहिए। लेकिन हमारी कई बार सिचुएशन बहुत ज़्यादा खराब हो जाती है, इस वजह से हम पैसे रिटर्न नहीं कर पाते। आज मैं आपको इस वीडियो में ये बताने वाला हूँ कि भाई अगर हम अपने credit card का बिल पेमेंट नहीं करते तो क्या कुछ हो सकता है। देखिए दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं credit card के टाइप की। हमारे पास दो टाइप के credit card होते हैं। सबसे पहले सिक्योर credit card होता है, दूसरे नंबर पे अनसिक्योर credit card होता है। सिक्योर credit card का मतलब दोस्तों ये है कि अगर आपने credit card लिया है और बैंक में उसके बदले आपने कुछ भी रखा है, चाहे आपने एफडी के ऊपर लिया है, चाहे आपने अपनी प्रॉपर्टी के कागज रखने के बाद credit card लिया है, तो इस टाइप के जो भी हम बैंक में कुछ भी रखने के बाद उनसे credit card लेते हैं तो वो सारे के सारे सिक्योर credit card माने जाते हैं। आपको यहाँ पर बता दूं कि अगर आपने भी सिक्योर credit card ले रखा है तो बिल्कुल पेमेंट मत रोकना, वरना आपने जो भी उनके पास रखा हुआ है गिरवी वो सारे के सारे को जब्त कर लेंगे। ठीक है, अब बात अब बात करते हैं अनसिक्योर credit card के बारे में। दोस्तों अनसिक्योर credit card वो होता है कि हम बैंक के पास कुछ भी गिरवी नहीं रखते, सिर्फ अपना पैन कार्ड और एक आधार कार्ड ही हम बैंक के पास गिरवी रखते हैं। तो उस कंडीशन में बैंक हमारे साथ क्या कर सकते हैं कि अगर हमने अपने अनसिक्योर credit card का बिल पे नहीं किया। देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो मैं यहां पर आपको बता दूं कि जब भी आप अपना credit card अप्लाई करते हैं तो बैंक इतनी आसानी से आपका credit card नहीं बनाता। सबसे पहले तो अगर आप अपना अनसिक्योर credit card बनवाते हैं तो बैंक आपको मिनिमम लिमिट देता है, मतलब उतनी ही लिमिट आपको देता है credit card की यूज करने की जितना आप एक या दो महीने की सैलरी में भर सको।
अगर आपकी सैलरी बीस पच्चीस हजार रुपए है तो आपने देखा होगा कि आपके जो credit card की लिमिट है वो भी तीस हजार या फिर चालीस हजार तक ही होगी। लेकिन दोस्तों अगर आपकी सैलरी पचास हजार रुपए के अराउंड है तो फिर आपने देखा होगा कि आपकी जो credit card की लिमिट है वो मैक्सिमम सत्तर या फिर अस्सी हजार ही रही होगी। तो दोस्तों मेरे कहने का मतलब ये है कि बैंक कभी भी आपको अनसिक्योर लोन नहीं देता, यानी कि अनसिक्योर credit card की ज्यादा लिमिट यूज करने के लिए नहीं देता। दोस्तों मेरे कहने का मतलब यह है कि बैंक कभी भी इतने ज्यादा अमाउंट आपको नहीं देगा जिससे कि आप उस अमाउंट को पे नहीं कर पाओ। प्रॉब्लम हमारे साथ यह है कि हमारी जॉब चली गई है, हमारे काम धंधे बंद हो गए, इस वजह से हम अपने credit card का बिल पेमेंट नहीं कर पा रहे हैं। तो अब सुन लीजिए कि आप अगर अपने credit card का बिल पेमेंट नहीं करते तो बैंक आपके साथ क्या कर सकता है। सबसे पहले तो आपको यहां पर साफ साफ भाषा में बता देता हूं कि आरबीआई की क्रेडिट रिस्क पॉलिसी के तहत बैंक आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकता, ना तो आपके ऊपर कोई केस करा सकता है बैंक अगर आप अपने credit card का बिल पेमेंट नहीं करते। और दोस्तों अगर आप अपने credit card का बिल नहीं भरते तो बैंक इसको लेके कोर्ट में भी नहीं जा सकता, ना ही कोई पुलिस एफआईआर करा सकता है। तो अगर कोई भी बैंक, कोई भी कंपनी, एनबीएफसी कंपनी, फिर कोई भी बैंक आपको इस बारे में डरा रहा है हम आपके ऊपर कोर्ट केस कर देंगे, तो वो सारे का सारा फ्रॉड है। आरबीआई की क्रेडिट रिस्क पॉलिसी के तहत आपको अनसिक्योर credit card दिया जाता है। तो अगर आपको कोई भी बैंक ये डरा रहा है तो डरने की जरूरत नहीं है। लेकिन दोस्तों यहां पर आपको बता दूं कि अगर आप credit card का बिल पेमेंट नहीं करते तो आपका सिविल स्कोर बहुत जल्दी डाउन होने स्टार्ट हो जाएगा और आपका सिविल स्कोर बैंक बार बार डाउन करता रहेगा, बार बार डाउन करता रहेगा, क्योंकि दोस्तों जितने भी credit card हैं इनकी ऑटोमेटिकली पेमेंट होती है और ऑटोमेटिकली ये सिविल को रिपोर्ट कर देते हैं। तो अगर आप अपने credit card की पेमेंट नहीं करते तो बार बार आपका सिविल हिट होगा और बार बार आपका सिविल डाउन होता रहेगा। इसके अलावा आपका बैंक कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा। अब मैं आपको पूरी पूरी डिटेल में बता देता हूं कि आपके साथ क्या होने वाला है कि अगर आप अपने credit card का बिल पेमेंट नहीं करते। देखिए दोस्तों, अगर आप अपने credit card का बिल पेमेंट नहीं करते तो सबसे पहले महीने जैसे ही आपकी जो भी आपके बिल पेमेंट करने की डेट होगी, अगर आप उस डेट को पेमेंट नहीं करते तो सबसे पहली बात तो यह है कि बैंक आपको जो चार्जेस लगाते हैं, जो पेनल्टी चार्जेस लगाते हैं वो लगाएगी। अगर आप अपने credit card का बिल पेमेंट नहीं करते या फिर जो मिनिमम ड्यू है उसको पेमेंट नहीं करते तो फिर 10-15 दिन के बाद credit card वालों के आपके पास फोन आने स्टार्ट हो जाते हैं कि आप अपना बिल भरिए, आप अपना बिल भरिए, ये वो फलाना ढिमकाना बहुत कुछ बोलेंगे आप। आपने देखा होगा पहले 10-15 दिन तो वो कुछ नहीं बोलते, लेकिन 10-15 दिन के बाद उनकी कॉल आनी स्टार्ट होती है और दिन में एक बार आए, दो बार आए, दस बार आए, बीस बार आए, कितनी बार कॉल आती है यही पता नहीं होता। और दोस्तों यहां पर आपको बता दूं कि अगर आपने किसी सरकारी बैंक से credit card ले रखा है तो आपको फिर भी कम प्रॉब्लम फेस आएगी, क्योंकि आपको बहुत कम बार वो कॉल करेंगे। लेकिन दोस्त, लेकिन दोस्तों अगर आपने किसी प्राइवेट बैंक से या फिर किसी भी एनबीएफसी कंपनी से credit card ले रखा है तो आपको दिन में बीस बार कॉल आए, तीस बार कॉल आए या पचास बार कॉल आए, यही पता नहीं होता। वो आपको बार बार कॉल करते रहेंगे, बार बार कॉल करते रहेंगे। तो यहाँ पर मैं आपको कहना चाहूंगा कि या तो आप अपना मोबाइल स्विच ऑफ कर दीजिए या वरना आपको बहुत बार कॉल करने वाले हैं।
उसके बाद आपको बता देता हूँ कि क्या होगा। कॉलिंग के बाद मैं आपको बता देता हूँ कि आपके साथ क्या कुछ होने वाला है। देखिए, अगर आपने यहाँ पर किसी सरकारी बैंक से credit card ले रखा है तो पहले दो से तीन महीने वो आपको बार बार कॉल करेंगे, बार बार कॉल करेंगे दो से तीन महीने। अगर आप उनकी कॉल अटेंड करते हैं तो वो आपको बार बार कॉल ही करेंगे। लेकिन दोस्तों, अगर आपने किसी प्राइवेट बैंक से credit card ले रखा है तो वो आपको कॉल के साथ साथ आपके घर एक या दो बंदे रिकवरी के लिए भेजेंगे और आपसे जानने की कोशिश करेंगे कि आप अपने पेमेंट क्यों नहीं कर रहे। तो पहले दो से तीन महीने वो आपको कॉल ही करेंगे, ठीक है। तीन महीने के बाद फिर आपके घर रिकवरी टीम भेजनी स्टार्ट होगी। पहले एक बंदा आएगा, दो बंदे आएंगे, बार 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 बहुत बार आपके घर रिकवरी टीम आएगी, बार बार कॉल आएगी, बार बार वो बंदे आएंगे। लेकिन दोस्तों, अगर आप इनके बार बार कॉल करने के बाद भी, इनकी रिकवरी टीम आने के बाद भी अगर आप इनको पैसे नहीं देते तो छः से सात महीने के बाद बैंक आपके साथ एक ऑप्शन रखेगा, वो कहेगा कि आप बैंक के साथ सेटलमेंट कर लीजिए। अब बैंक के साथ सेटलमेंट किस तरीके से होता है इसके ऊपर मैंने एक अलग से वीडियो बना रखी है, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप या फिर आई के बटन पे क्लिक करके भी आप उस वीडियो को देख सकते हैं। तो दोस्तों, मेरा कहने का मतलब यह है कि आप अपने लोन का सेटलमेंट किस तरीके से कर सकते हैं, आप अपने credit card का सेटलमेंट किस तरीके से कर सकते हैं, उसके ऊपर मैंने वीडियो बना रखी है, आप देख लेना। तो दोस्तों, कुल मिलाकर मेरे कहने का मतलब यह है कि अगर आप अपने अनसिक्योर credit card का बिल पेमेंट नहीं करते तो आरबीआई की क्रेडिट रिस्क पॉलिसी के तहत बैंक आपके खिलाफ कोई केस नहीं कर सकता, कोई भी लीगल नोटिस नहीं दे सकता। लेकिन दोस्तों, मैंने आपको बता दिया है कि अगर आप अपने पेमेंट नहीं करते तो आपको बार बार कॉल फेस करनी पड़ेगी, बार बार आपको रिकवरी टीम फेस करनी पड़ेगी और इसके बाद भी बैंक आपको बार बार परेशान करता रहेगा। तो दोस्तों, बाद में आपका सेटलमेंट हो जाएगा और सेटलमेंट होने के बाद फिर बैंक भी और आप भी आराम से छुटकारा पा सकते हैं। लेकिन दोस्तों, सेटलमेंट के ऊपर मैंने आपको बता दिया कि वीडियो बनाई हुई है, देख लेना। तो दोस्तों, अगर आप अपने credit card का बिल पेमेंट नहीं कर पा रहे हैं और बैंक आपको पुलिस केस या फिर कोर्ट केस की धमकी देते हैं तो आपको डरने की जरूरत नहीं है। आपके ऊपर कोई भी केस नहीं होने वाला है, आपको पुलिस पकड़कर नहीं ले जाने वाली है, तो आपको डरने की जरूरत नहीं है। लेकिन दोस्तों, यहां पर आपको बता दूं कि अगर आप credit card का बिल पेमेंट नहीं करते तो आपका सिविल स्कोर बहुत जल्दी डाउन होने स्टार्ट हो जाएगा और आपका सिविल स्कोर बैंक बार-बार डाउन करता रहेगा, बार-बार डाउन करता रहेगा, क्योंकि दोस्तों जितने भी credit card हैं इनकी ऑटोमेटिकली पेमेंट होती है और ऑटोमेटिकली ये सिविल को रिपोर्ट कर देते हैं। तो अगर आप अपने credit card की पेमेंट नहीं करते तो बार-बार आपका सिविल हिट होगा और बार-बार आपका सिविल डाउन होता रहेगा। इसके अलावा आपका बैंक कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको वीडियो जरूर पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो लाइक जरूर कर देना। और दोस्तों, अगर आपके पास फिर भी कोई क्वेश्चन है फिर सजेशन है तो नीचे कमेंट बॉक्स खुली है, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए, आपको साथ साथ रिप्लाई कर दिया जाएगा। इस वीडियो को देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। अगली बार फिर किसी ऐसी वीडियो मिलेंगे, जब तक देखते रहिए Ti Hindi. जय हिंद, वंदे मातरम।